कैसे हैं आप सब गाइज यह देख रहें कितना खुबसूरत प्लांट निकल के आया है और यह ऐसी एक पॉट में कटिंग फेक नी थी मुझे तो कटिंग ना फेक्ट वे मैंने की वेश्ट डबा था मेरे पास नहीं रेखिए दिखाती हूं निकाल करके यह देखिए तो इस इस तरीके से गाडन में आप वेश्ट चीजों से भी अपनी गाडलिंग का शौक पूरा कर सकते हैं और और एक बॉटल मैंने कट करी थी देखिए यह बॉटल कट करके पेंट कर रखा है मैंने वाकि यह बॉटल को मिझे तीन सा लोगें पेंट करें और मैंने इसमें अभी कोलेस लगाया जो कि बहुत ही खुबसरत लग रहा है सो इसी तरीके से मैंने कुछ यह आपको दिखाने जा रही हूं यह दो स्टैंड बनाए है मैंने स्टैंड भी वेश्ट थे घर पर मेरे मटके रखते हैं वो हैं और साथ में ही मैंने यह घर में पेंट हुआ था तो पा दोनों बाकेट मैंने स्टैंड में पेंट करके लगाई है भी हलका फुलका एक बारी हुआ है और मैंने इसमें कटिंग से मनी प्लांस लगाए फिर और उसके बाद में मास ग्रास लगाई है मैंने इस तरीके से पीवी सी के पाइप में मैंने यह राउंड किया है मास ग्रा काफी जादा मुझे अच्छे लग रहे हैं और मेरा मन था कि यह जब पूरी मनी प्लांस इस मॉस्क रास के राउंड में जब राउंड ले लेगी तो काफी खुबसूरत लगने वाला है पिछले साल मैंने ट्राई किया था इसी तरीके से तो खाली पाइप था और उस पाइप में जो लीवस थी ना लिपट तो गई थी पर उतनी ज़ादा खुबसूरत नहीं लगी मुझे तो मैंने इस साल इसको अभी पंदरा दिन हुए है मैंने इसको अटेच किया है मास ग्रास को और अभी इसमें मैं आपको दिखा रही हूँ कि किसी हद तक मनी प्लांस यह देखिए चड़ने लगी यह दोनों तरफ से तो मैं इसको छेड़-छाड नहीं कर रही हूँ फिलहाल तो और बहुत ही अच्छी इदर भी देखिए यह स्टैंप इसकी यह इस इनकी जड़े है इस मॉस ग्रास में टैच हो जाती है न तो जो पत्ते के साइज है वो भी बढ़ने स्टार्ट हो जाती है और जो इनकी खुपसूरती है वो तो लाजवाब होई जाएगी तो इस तरीके से जो मुझे यह स्टैंड लगे मैंने बनाए हैं और यह आप एक सो पीस जैसे हो जा हम इसको इस तरीके से घर पर सजा भी सकते हैं और बहुत ही प्यारा लगने वाला है मुझे लगता है और आपको कैसा लगता है आप मुझे जुरूर बताइएगा आप इस तरीके से पॉट अपने रैडी कर सकते हैं अपने जो औरिजिनल प्लांस है उनको अगर कुछ डिय करके अगर आप बना सकते हैं तो बनाएं क्योंकि यह डियाएवाय करके ही मैंने इस तरीके से बनाया है और मुझे काफी सुन्दर लग रहा है थोड़ा सा पेसंस तो रखना पड़ता है हम गार्डनर्स को बट जो भी इनके रिजल्ट निकल के आते हैं आ बाइगाड उसके बाद इस पाइप को इंसर्ट करने की कोशिश करी तो इस मॉस ग्रास के अंदर की जो ग्रास है वो प्रॉब्लम दे रही थी गाईज और पॉसीबल नहीं हुआ अंदर पाइप इंसर्ट करना तो मैंने यह बाहर थी इसको अटेच किया है उसके बाद जब दुबारे दूसरा वाला गरना था ना मुझे तो थोड़ा सा दमाग लगा करके मैंने क्या किया जिस साइड से मुझे इसमें मॉस ग्रास में जो डंडा होता है ना बैंबो वो बैंबो थोड़ा थोड़ा निकाला मैंने और दूसरी साइड से इस पाइप को डालना स्टार्ट किया ए में थोड़ा सा दिमाक नहीं लगा पाई थी तो कोई बात नहीं फिलाल गुंजैस पूरी हो रही है और ये पाइप जब ये पाइप ये मनी प्लांस कावर कर लेगी न तो ये पाइप दिखने वाला भी नहीं है तो और मौस ग्रास का जो सपोर्ट है वो तो पूरे ही मिल रह हैं और समय की थोड़ी सी कमी सुपोर्ट करें फिर मिलती हूं किसी अच्छी सी डिटेल के साथ में तब तक इंजोई इस वीडियो बाई फ्रैंस